देश के ओटीटी प्लेटफॉर्म एक बार फिर से लोगों के निशाने पर हैं। इस बार हंगामा वीडियो स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म नेटफ्लिक्स को लेकर है, जहां फिल्म के नाम, उसके किरदारों और कहानी को लेकर संग्राम शुरू हो चुका है। दोस्तों, नेटफ्लिक्स पर दिखाई जा रही film Krishna and his Leela को लेकर लोगों में भारी नाराजगी है। आरोप है कि फिल्म में घर घर में पूजे जाने वाले भगवान श्री Krishna का भद्दा और अश्लील मजाक उड़ाया गया। इस फिल्म में भगवान Krishna के नाम वाले किरदार को दिखाया गया है, जो कि वुमेनाइजर है, जो अलग अलग कई महिलाओं के साथ संबंध बनाता है। और यही वजह है कि सोशल मीडिया पर इसे लेकर संग्राम छिड़ गया। ट्विटर पर हैशटैग Boycott Netflix ट्रेंड हो रहा है। हिंदुओं को आहत करने वाली यह फिल्म Krishna नाम के एक युवक के उलझे हुए प्रेम और प्रेम में उलझन की कहानी है। खास बात यह है कि फिल्म में दो फीमेल किरदारों के नाम सत्यभामा और राधा भी हैं, जिसकी वजह से भी इसको लेकर लोगों का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया। फिल्म 25 जून को नेटफ्लिक्स पर स्ट्रीम की गई। इतना ही नहीं, इस फिल्म के निर्माताओं में बाहुबली के भल्लाल देव यानी कि राणा दग्गुबट्टी भी शामिल है, जिसकी वजह से राणा भी लोगों के गुस्से के निशाने पर आ गए। Krishna and his Leela एक तेलुगु फिल्म है, जिसे रविकांत पेरूपी ने डायरेक्ट किया है। फिल्म में सिद्धू, जोनल गड्डा और श्रद्धा साईनाथ मुख्य भूमिकाओं में हैं। लेकिन भगवान Krishna को लेकर किए गए चरित्र चित्रण की वजह से लोग इसे बैन करने की मांग कर रहे हैं। लोगों का कहना है कि हमेशा हिंदू देवी देवताओं के साथ ही इस तरह की गिरी हुई हरकतें क्यों की जाती हैं। हालांकि कई लोग इसे सस्ती लोकप्रियता हासिल करने का एक जरिया भी बता रहे हैं। एक यूजर ने लिखा, क्या आप लोग जानबूझकर हमारे महान हिंदू भगवान Krishna को अपमानित करना चाहते हैं, जिन्होंने मानवता को भगवत गीता दी? राणा दग्गुबट्टी से सवाल करते हुए उन्होंने पूछा कि आपने ऐसा क्यों किया? आपने Krishna को एक वुमेनाइजर के रूप में कैसे दिखा दिया? एक अन्य यूजर ने Krishna किरदार को इस तरह दिखाए जाने के साथ राधा के नाम पर आपत्ति जताई है। उन्होंने इसे एक पूरे समुदाय के खिलाफ प्रोपेगेंडा बता दिया। एक और यूजर ने कहा कि नेटफ्लिक्स हिंदू समुदाय का सम्मान नहीं करता, उन्हें सिर्फ विवादित विषय दिखाने में से मतलब है ताकि प्रचार मिले, इससे वो कमाई करते हैं। और भी कई यूजर्स ने Krishna नाम के किरदार के ऐसे प्रदर्शन पर रोष व्यक्त किया है। वैसे ये पहला मौका नहीं है जब इस तरह से विवाद हुआ हो। इससे पहले अनुष्का शर्मा की वेब सीरीज पाताल लोक के भी कुछ सीन्स पर सवाल उठाए गए थे, जहां पर मंदिर पर मांस का सेवन करते हुए दिखाया गया था। लेकिन ताजा विवाद में लोग नेटफ्लिक्स पर बड़ी कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। आपकी इस पर क्या राय है? Krishna and his Leela में किरदारों के नामों को जानबूझकर Krishna और राधा नाम दिया गया है या फिर ये महज एक इत्तेफाक है? अपनी राय जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं। धन्यवाद।